हेलो स्टूडेंट्स, कल की क्लास में हमने देखा था स्प्रेडशीट के बारे में, tool bar, menu bar, formula bar. इसके अलावा हमने समझा था रो, कॉलम और सेल के कंसेप्ट को। चलिए आज हम जानते हैं किसी भी स्प्रेडशीट में रो और कॉलम को कैसे इंसर्ट या डिलीट किया जाता है। आइए सबसे पहले समझते हैं किसी भी स्प्रेडशीट में रो को इंसर्ट करना। इंसर्ट करने का मीनिंग है किसी भी चीज़ को ऐड करना। एग्जाम्पल के लिए मैंने यहाँ पे डे लिखे हैं, मंडे, ट्यूसडे, वेडनेसडे, थर्सडे। अब यहाँ पे फ्राइडे मेरे से गलती से मिस हो गया है। अब अगर मेरे को यहाँ पे फ्राइडे एंटर करना है तो फ्राइडे मेरे को पता है थर्सडे के बाद आना चाहिए यहाँ पे, जो मैंने एरिया हाईलाइट किया है। अब यहाँ पे मेरे को फ्राइडे लिखने के लिए एक ब्लैंक रो चाहिए होगी। तो सबसे पहले मैं जहाँ पे भी रो इंसर्ट करना है उस रो को हाईलाइट करूँगा। हाईलाइट करने के लिए आप रो हेडर पे टैप कर सकते हैं। अब यहाँ पर माउस के राइट क्लिक को दबाएंगे। राइट क्लिक करने पर मेरे सामने ये एक लिस्ट खुलेगी। इस लिस्ट में इंसर्ट पे टैप करना है। जैसे ही मैंने इंसर्ट पे टैप किया या क्लिक किया तो मेरे सामने एक रो आ गई और यहाँ पे मेरे को जो भी इंफॉर्मेशन डालनी है वो मैं डाल सकता हूँ। सेम इसी तरीके से समझते हैं कॉलम कैसे इंसर्ट किया जाता है। कॉलम का एग्जाम्पल समझने के लिए मैंने टेबल्स लिखी हुई हैं। कॉलम ए में वन की टेबल है, बी में टू, सी में थ्री। लेकिन <clears throat> यहाँ पे मैं देख पा रहा हूँ कि मेरे पास फाइव की टेबल मिसिंग हो गई है। फाइव की टेबल लिखने के लिए मेरे को यहाँ पे जो एरिया हाईलाइट किया हुआ है यहाँ पे एक कॉलम की ज़रूरत पड़ने वाली है। अब यहाँ पे एक कॉलम को ऐड करने के लिए, मतलब जहाँ भी मेरे को कॉलम ऐड करना है उस कॉलम को हाईलाइट करूँगा, मैं सेलेक्ट करूँगा और उसके बाद माउस का राइट क्लिक प्रेस करूँगा। राइट क्लिक प्रेस करते हैं एक इंसर्ट का ऑप्शन आ रहा है और इंसर्ट पे क्लिक करेंगे। इंसर्ट पर क्लिक करते ही हमारे सामने कॉलम इंसर्ट हो चुका है और यहाँ पे हम जो भी डेटा हमें लिखना है वो हम लिख सकते हैं। तो इस तरीके से हमने देखा कि कैसे रो और कॉलम को इंसर्ट किया जाता है। अभी हम समझेंगे डिलीट करना।
सबसे पहले हम देखते हैं कॉलम को कैसे डिलीट किया जाता है। अब मेरे को जैसे यहाँ पे लग रहा है कि चार की टेबल की मेरे को नीड नहीं है, तो चार की टेबल को मैं सिलेक्ट करूँगा। सिलेक्ट करने के बाद माउस से राइट क्लिक और यहाँ पे डिलीट पे जाऊँगा। जैसे ही डिलीट पे प्रेस करूँगा, चार की टेबल कॉलम डिलीट हो चुका है। सेम इसी तरीके से हम रो पे जाएंगे। जो भी मेरे को रो डिलीट करनी है, जैसे मेरे को यहाँ से सैटरडे डिलीट करना है, तो सैटरडे वाली रो को मैं सबसे पहले सिलेक्ट करूँगा, माउस का राइट बटन प्रेस करूँगा और यहाँ पे जाके डिलीट रो कर दूँगा। तो अभी हमने देखा किसी भी स्प्रेडशीट में कैसे रो और कॉलम को ऐड या इंसर्ट किया जाता है। तो आज की क्लास के लिए इतना ही। नेक्स्ट क्लास में हम देखेंगे आगे के कंसेप्ट्स। Thank you.